तो ऐसे यहाँ पर यह रहा मेरे पास Samsung Galaxy A33 5G smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में टॉप 60 प्लस, जी हाँ दोस्तों, 60 से ज़्यादा tips and tricks, interesting awesome features आपको बताऊंगा। आप इस वीडियो को एंड तक देखकर बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑसम कमाल धमाल तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। दोस्तों आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे, स्क्रीनशॉट लग जाता है। दोस्तों अगर आप दो दो एप्लीकेशन को एक ही फोन में और एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके मेनू बटन पर क्लिक करना है, उस ऐप के आइकन के ऊपर लॉन्ग टैप करना है। लॉन्ग टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता होगा open in split screen view, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप यहाँ पर दूसरा कोई भी एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन करके यूज कर सकते हैं और ऊपर वाला एप्लीकेशन नीचे, नीचे वाला ऊपर, ये भी आप यहाँ पर इस तरह से इसको यूज करने का एक और तरीका बताता हूँ। एक एप्लीकेशन ओपन करते हैं, मेनू बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको उस आइकन के ऊपर लॉन्ग टैप करने के बाद यहाँ पर दिखता होगा ओपन इन पॉपअप व्यू, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से पॉपअप में ओपन हो जाता है। साथ में दूसरा कोई भी एप्लीकेशन आप ओपन करके कुछ इस तरह से यूज कर सकते हैं और इसको आप छोटा करके कोई भी कोने में इस तरह से लगा सकते हैं, साथ में दूसरा यूज कर लीजिए। और फीचर की बात करने के लिए अब मान लो आप दो एप्लीकेशन के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है, एक एप्लीकेशन ये है, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है। आपको इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं, वापस मेनू बटन पर डबल क्लिक करेंगे तो इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं। और फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर आना है setting में, यहाँ पर आपको दिखता होगा डिस्प्ले, इस setting में आना है। ये लाइट है, आपको कर लेना है डार्क, तो ये पूरा फोन इस तरह से ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है दोस्तों, इसलिए इसको एनी टाइम यूज करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। और यहाँ पर और एडेप्टिव ब्राइटनेस, इसको ऑन करेंगे तो आप जैसे धूप में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस ज़्यादा होता है और आप अंधेरे में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कम होता है, अपने लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से कम ज़्यादा होते रहता है। इसके बाद यहाँ पर मोशन स्मूथनेस, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर आप स्टैंडर्ड करेंगे तो ये 60 हर्ट्ज होता है, आप हाई करेंगे 90 हर्ट्ज तो आपका स्मार्टफोन स्मूथ चलता है दोस्तों। बैक आने के बाद यहाँ पर और आई कंफर्ट, इसको ऑन करेंगे तो ये देख सकते हैं डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाएगा। इसके ऊपर आप क्लिक करके कस्टम पर क्लिक करके इसकी कैपेसिटी को बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। आप ब्राउजिंग कर रहे हैं या आप कुछ भी पढ़ रहे हैं तो उसको यूज कर सकते हैं, आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बैक आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन मोड, यहाँ पर है डिस्प्ले setting में आने के बाद स्क्रीन मोड दिखता होगा। आप यहाँ पर अपने जो स्क्रीन है ना उसके कलर को भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। बैक आने के बाद डिस्प्ले setting में यहाँ पर है फॉन्ट साइज एंड स्टाइल, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर फॉन्ट के स्टाइल को आप चेंज कर सकते हैं। आपको यहाँ पर इतने फॉन्ट्स के स्टाइल्स मिलते हैं, और भी आपको स्टाइलिश वाले चाहिए फॉन्ट्स तो यहाँ पर डाउन फॉन्ट्स पर क्लिक करके और भी आप स्टाइलिश वाले फॉन्ट्स को डाउनलोड करके रख सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर है बोल्ड फॉन्ट भी, ये भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी आंख कमजोर है, आपको ठीक से नहीं देखता तो यहाँ पर देख सकते हैं अपनी फॉन्ट्स को आप बड़े कर सकते हैं। ये भी देख सकते हैं कितने बड़े हो चुके हैं फॉन्ट्स। वापस इसको छोटे करना चाहे छोटे भी आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों। बैक आने के बाद डिस्प्ले setting में यहाँ पर है स्क्रीन जूम, यहाँ से आप जो स्क्रीन है ना ये बटन बड़े हो जाएंगे, देख लीजिए आप, इसको बड़ा कर लेता हूँ, ये बटन बड़े हो जाएंगे और साथ में जो अंदर का स्क्रीन है ना ये बड़ा हो जाता है, इसको आप कर सकते हैं। बैक आते हैं दोस्तों और आपके यहाँ पर आना है स्क्रीन टाइम आउट है।
आप यहाँ पर मैक्सिमम 10 मिनट तक कर सकते हैं। आपने 1 मिनट कर लिया तो अब फ़ोन को रख दिया, ये स्क्रीन ऑन है ना, तो 1 मिनट के बाद में डिस्प्ले ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है दोस्तों। बैक आते हैं, यहाँ पर है एड्स पैनल, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको सबसे पहले ऑन करना है। इस एड्स पैनल को ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक एड्स पैनल निकल कर आएगा। इस तरह से आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर ये एप्लीकेशंस आते हैं। अपने मनपसंद के एप्लीकेशंस आपको ऐड करके रखना है तो थ्री लाइन पर क्लिक करके एडिट पर क्लिक करके यहाँ से अपने मनपसंद के एप्लीकेशंस को आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। इसको नीचे निकाल सकते हैं, इसको नीचे निकाल सकते हैं, इसको नीचे निकाल सकते हैं, इसको नीचे ही निकाल सकते हैं, इसको निकाल सकते हैं। अपने मनपसंद के एप्लीकेशन आपको ऐड करके रखना है। इस तरह से आप स्लाइड करेंगे तो आ जाएंगे। और आप कोई भी एप्लीकेशन वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो आप इस तरह से स्लाइड करके वो एप्लीकेशन को यहाँ से शॉर्टकट में यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर आना है setting में, और आपके यहाँ पर इसी डिस्प्ले setting में आकर एकदम नीचे आना है। इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर, और नीचे आना है, यहाँ पर है साइड की, आपको इस setting में आना है। ये क्या है आपको मैं बता देता हूँ। ये पावर बटन पर हम डबल क्लिक करेंगे तो अभी कैमरा ऐप ओपन हो रहा है। इसी में हम दूसरा फीचर भी लेकर आ सकते हैं। यहाँ पर ओपन ऐप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन आप यहाँ पर ओपन करके यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फेसबुक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर पावर बटन पर हम डबल क्लिक करेंगे तो ये फेसबुक ओपन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए इस फोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर देख सकते हैं ब्लॉक नंबर्स, यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है उन नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर है ऐड फ़ोन नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर जो भी नंबर आप यहाँ पर डायल करके प्लस पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है। कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करके यहाँ पर कॉन्टैक्ट का जो नंबर है उसको भी आप ब्लैक लिस्ट में इस तरह से डाल सकते हैं। माइनस करके इसको ब्लैक लिस्ट से निकाल भी सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर दिखता होगा रिकॉर्ड कॉल्स, मतलब यहाँ से ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स, इसको ऑन करेंगे तो कंफर्म करेंगे तो automatic call recording setting on हो जाएगी। जो भी आपको कॉल आते हैं, जो भी आप कॉल पर बात कर रहे हैं रिकॉर्डिंग होंगे। बैक आने के बाद आपको दिखता होगा कॉल बैकग्राउंड, आपको यहाँ पर 4 बैकग्राउंड्स मिलते हैं। जो बैकग्राउंड आपको अच्छा लगे उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। ये बैकग्राउंड आपको अच्छा लगता है तो यहाँ पर सेट एस कॉल बैकग्राउंड करेंगे तो कॉल आने के बाद इसी तरह बैकग्राउंड आता है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा कॉल अलर्ट्स एंड रिंगटोन, आपको इस setting में आना है। इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना। ये क्या है, अब मान लो आप किसी को कॉल कर रहे हैं तो जैसे कॉल रिसीव कर लेता है और आप कॉल पर बात कर रहे हैं तो जैसे कॉल कट हो जाता है, इन दोनों केसेस में आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट होता है। इसी setting में नीचे आने के बाद यहाँ पर वाइब्रेट will ringing, इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल आता है तो आपका फोन रिंगटोन के साथ में वाइब्रेट भी होता है। उसके बाद यहाँ पर play sound for keypad taps, मतलब आप टाइपिंग कर रहे हैं तो साउंड आना चाहिए नहीं, टिक टिक बोलकर आना चाहिए, तो इस setting को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वाइब्रेट फॉर कीपैड टैप्स, मतलब आप टाइपिंग कर रहे हैं तो आपका फोन वाइब्रेट होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो इस setting को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो ऑफ कर सकते हैं। एक स्टेप बैक आने के बाद इसी कॉल setting में आपको यहाँ पर दिखता होगा आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, आपको इस setting में आना है, इसको ऑन करके आपको इसको भी ऑन कर लेना है। बीच में एक बार क्लिक करके यहाँ पर 10 सेकंड्स भी आप कर सकते हैं। ये क्या है, अब मान लो आप ब्लूटूथ कनेक्ट करके रखे हैं, आपको कॉल आता है तो 10 सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है दोस्तों। बैक आने के बाद यहाँ पर है press volume up to answer calls, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो साउंड ज़्यादा करने वाला बटन है वॉल्यूम प्लस बटन, उस बटन पर आप क्लिक करेंगे तो कॉल रिसीव हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर press side key to end calls, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप कॉल पर बात कर रहे हैं, आपको कॉल काटना है तो पावर बटन पर एक बार क्लिक कर देना, कॉल कट हो जाता है दोस्तों। बैक आते हैं इसी setting में आपको यहाँ पर दिखता होगा call display while using apps, मतलब आप कोई भी एप्लीकेशन वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो आपको कॉल आता है तो कैसे आना चाहिए। आप फुल स्क्रीन करेंगे तो पूरा स्क्रीन पर ही कॉल आएगा। आप यहाँ पर स्मॉल पॉपअप करेंगे तो इतना पॉपअप आएगा, उसी में कॉल आएगा दोस्तों। मिनी पॉपअप करेंगे तो एकदम छोटा सा पॉपअप आएगा, उसी में आपको कॉल आएगा। या तो उसमें आप काट भी सकते हैं कॉल को, या तो आप रिसीव भी कर सकते हैं। अगली फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर आना है setting में, आप यहाँ पर इस तरह से नीचे आना है। यहाँ पर देख सकते हैं एडवांस फीचर, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर है मोशंस एंड जेस्चर्स, आपको इस setting में आना है। लिफ्ट टू वेक इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप कहीं भी फोन को रखे हैं तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर double tap to turn on screen, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, डबल टैप करेंगे स्क्रीन पर, ये इस तरह से डिस्प्ले ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर है double tap to turn off screen, इस setting को ऑन करेंगे, ये देख सकते हैं ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आपको लॉक करके रखना है फोन को, इस तरह से डबल टैप करेंगे, लॉक हो जाता है दोस्तों आपका स्मार्टफोन। अगले फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर setting में आकर इसी एडवांस फीचर setting में आकर यहाँ पर देख सकते हैं आप मोशंस एंड जेस्चर्स, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर है keep screen on while viewing, इसको ऑन करेंगे तो आप जब तक स्क्रीन को देखते रहेंगे आपका स्क्रीन टाइम आउट होकर ये फोन है ना ऑफ नहीं होगा, मतलब ये डिस्प्ले ऑफ नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पर है alert when phone picked up, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल मैसेज बहुत सारे आए हैं, आपने नहीं देखा, तो आप जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो आपको अलर्ट करेगा, आपको कॉल मैसेज बहुत सारे आए हैं, पहले वो चेक कर लीजिए बोलकर। इसी के ठीक नीचे यहाँ पर है म्यूट विथ जेस्चर्स, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है, आप रिंगटोन तो बज रहा है, आप कॉल रिसीव नहीं करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, फोन को फ्लिप कर देना है। फ्लिप करेंगे तो कॉल म्यूट हो जाएगा, मतलब रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा, लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। और यहाँ पर इस setting को ऑन करके आप ये जो हाथ है ना इसके ऊपर इस तरह से लेकर जाएंगे तो ये स्क्रीनशॉट लग जाता है, ये देख लीजिए आप इस तरह से। अगले फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर आना है setting में, आपके यहाँ पर आना है अभी चलिए नोटिफिकेशन setting में आना है। यहाँ पर है ब्रीफ और डिटेल, यहाँ पर आप ब्रीफ करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर ऊपर पॉपअप तो आएगा, लेकिन कौन से ऐप से आपको नोटिफिकेशन आया है इतना ही बताएगा। इसके बाद यहाँ पर डिटेल करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से पूरा पॉपअप तो आएगा, लेकिन पूरा मैसेज भी आपको बताएगा यहाँ पर इसी पॉपअप में। आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके यहाँ पर है ब्रीफ पॉपअप सेटिंग्स, आप इस पर आना है। यहाँ पर देख सकते हैं एड्स लाइटिंग, ये भी आप एड्स लाइटिंग भी रख सकते हैं यहाँ पर, मतलब यहाँ पर आप ये अच्छा लगता है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ये अच्छा लगता है तो इसको अप्लाई कर सकते हैं, ये अच्छा लगता है तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसको आपने अप्लाई कर लिया तो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से पॉपअप आएगा, लेकिन पॉपअप में यहाँ पर इस तरह से एड्स लाइटिंग भी आता है, कमाल का दिखता है। ये देख लीजिए एड्स लाइटिंग, ये देख लीजिए आप इस तरह से आता है। और इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो आपको कलर अच्छा लगे वो कलर आप यहाँ पर रख लेना। आप ऑटो करेंगे तो जो ऐप का कलर कैसा है, वो ऐप का थीम कैसा है ना, उसी तरह वो उसका कलर आता है इस पॉपअप का। यहाँ पर आप कलर सेलेक्ट करके कोई भी बाय डिफॉल्ट रखेंगे तो वही कलर आता है सारे एप्लीकेशंस का। ये setting आप यहाँ पर ये यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर इसी setting में यहाँ पर है कलर बाय कीवर्ड, मतलब यहाँ पर आप कोई भी हाईलाइट करेंगे कोई भी बटन को, आप मान लो आप यहाँ पर हाईलाइट कर रखेंगे इस तरह से, ये मैसेज आप यहाँ पर हाईलाइट करके रखेंगे इस तरह से, तो ये मैसेज आता है। इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, मतलब आपको रेड कलर रखना है। आपको कोई भी मैसेज आता है तो उस मैसेज में ये वर्ड है तो इस तरह से वो रेड कलर में हो जाएगा ये वर्ड। इस तरह से आप यहाँ पर ये यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे और आपके यहाँ पर इसी नोटिफिकेशन setting में आना है और इस तरह से नीचे आना है, एडवांस setting में आपको आना है। यहाँ पर देख सकते हैं शो नोटिफिकेशन आइकन, यहाँ पर आप ऑल नोटिफिकेशंस करेंगे तो जो जो ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आए हैं उनके आइकन्स यहाँ पर आपको बताएंगे। इसके बाद यहाँ पर शो बैटरी परसेंटेज, इसको ऑन करेंगे तो बैटरी परसेंटेज दिखाना शुरू हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इसको यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो जो जो ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आए हैं आपने क्लियर किया तो यहाँ पर वो सेव हो जाएंगे। तो बाद में आप आकर देख सकते हैं किस किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आया था, आपने क्या क्या क्लियर किया है देख सकते हैं। बैक आने के बाद इसी setting में आपके यहाँ पर नीचे आने के बाद दिखता होगा नोटिफिकेशन रिमाइंडर्स, इसको ऑन करके बीच में एक बार क्लिक करके आप यहाँ पर रिमाइंड एवरी आप यहाँ पर 3 मिनट से लेकर 15 मिनट तक कर सकते हैं। आपने 5 मिनट कर लिया और आप इस पर क्लिक करके कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद आपने नहीं देखा तो हर 5 मिनट के बाद में रिमाइंड होना चाहिए, उन एप्लीकेशन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो आपने नहीं देखा तो हर 5 मिनट के बाद आपको रिमाइंड करेगा दोस्तों। बैक आने के बाद इसी setting में यहाँ पर ऐप आइकन बैट्स, इस पर आपको आना है। यहाँ पर डॉट करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर एक डॉट बताएगा, उस डॉट को देखकर आप पहचान सकते हैं इस ऐप से नोटिफिकेशन आया है बोलकर। उसके बाद यहाँ पर नंबर करेंगे तो कितने आपको नोटिफिकेशन आए हैं क्वांटिटी बताएगा, मतलब 50 नोटिफिकेशन आए हैं तो 50 बता देगा उस ऐप के ऊपर। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे और आपके यहाँ पर आना है अभी चलिए लॉक स्क्रीन setting में। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर है चलिए क्लॉक स्टाइल, मतलब यहाँ पर जो लॉक स्क्रीन पर जो क्लॉक स्टाइल है ना, मतलब क्लॉक दिखाता है ना वो टाइमिंग, उसका स्टाइल कैसे आना चाहिए यहाँ पर आप रख सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन, मतलब आप यहाँ पर आइकन ओनली करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो आप लॉक स्क्रीन पर हैं तो उस ऐप का आइकन बताएगा यहाँ पर ऊपर। आप यहाँ पर करेंगे डिटेल्स तो यहाँ पर किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आया है पूरा मैसेज ही लॉक स्क्रीन पर इस तरह से बता देता है, ये आप कर सकते हैं। बैक आने के बाद आपके यहाँ पर शॉर्टकट्स दिखता होगा इसी लॉक स्क्रीन setting में। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ये क्या है शॉर्टकट एक है फोन, एक है यहाँ पर कैमरा, इसको हम चेंज कर सकते हैं। लेफ्ट में फ़ोन की जगह मैं कर लेता हूँ फेसबुक और यहाँ पर राइट में मैं कैमरा की जगह कर लेता हूँ एग्जाम्पल क्रोम, आपको बताने के लिए कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये शॉर्टकट्स चेंज हो चुके हैं फेसबुक और क्रोम। अगले फीचर की बात करने के लिए नोटिफिकेशन पैनल में आना है। यहाँ पर देख सकते हैं टॉर्च है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और जो टॉर्च जो लिखा है उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। टॉर्च के लेवल को आप बढ़ा सकते हैं, टॉर्च की रोशनी और भी यहाँ पर आपकी बढ़ेगी। और इसके बाद यहाँ पर है स्क्रीन रिकॉर्डर, मतलब आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है तो यहाँ से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऐप वगैरह आपको लेने की जरूरत नहीं। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी नोटिफिकेशन पैनल में आना है और इस तरह से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर do not disturb है, आप इसको ऑन करेंगे तो जैसे आपको कॉल आता है तो आपका फोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी। अगर आप मीटिंग में रहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं, आप डिस्टर्ब नहीं होंगे मीटिंग में। इसके बाद और यहाँ पर नियर बाय शेयर है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं फाइल वगैरह ट्रांसफर करने के लिए। और यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके और भी बटन यहाँ पर आप ऊपर से नीचे लेकर आ सकते हैं, जैसे आप सिक्योर फोल्डर यूज़ करना चाहे सिक्योर फोल्डर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप बेड टाइम मोड यूज़ करना चाहे बेड टाइम मोड यूज़ कर सकते हैं, फोकस मोड यूज़ करना चाहे फोकस मोड यूज़ कर सकते हैं। ये setting आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम बेड टाइम मोड को यूज़ करेंगे, इसको बेड टाइम मोड ऑन करेंगे। आप सोते हैं तो आपको कॉल आने के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा, आप डिस्टर्ब नहीं होंगे दोस्तों, आराम से आपकी नींद होगी। अगले फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर आना है setting में और इस तरह से आपको आना है और नीचे और नीचे आना है। यहाँ पर बैटरी एंड डिवाइस केयर आपको इस setting में आना है। ऑप्टिमाइज now करना है दोस्तों, आप ऑप्टिमाइज now करेंगे तो आपका स्मार्टफोन स्पीड चलता है। कभी कभी आपका स्मार्टफोन लैग होता है तो आपको आकर यहाँ पर ऑप्टिमाइज करना है। इसी setting में नीचे आने के बाद यहाँ पर है आपको मेमोरी पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आप यहाँ पर रैम प्लस पर क्लिक करके यहाँ पर 6 GB तक रैम को बढ़ा सकते हैं। 6 GB को सेलेक्ट करके रिस्टार्ट now करेंगे तो 6 GB RAM बढ़ेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए होम स्क्रीन पर लॉन्ग टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर थीम्स पर क्लिक करके आप थीम्स भी रख सकते हैं। फिलहाल तो इसको इंटरनेट चाहिए, आप इंटरनेट से थीम्स डाउनलोड करके स्टाइलिश वाले थीम्स रख सकते हैं दोस्तों। लॉन्ग टैप करने के बाद होम स्क्रीन पर वॉलपेपर एंड स्टाइल, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर माय वॉलपेपर्स पर क्लिक करेंगे तो आपको इतने वॉलपेपर्स मिलते हैं, जो वॉलपेपर आपको अच्छा लगे उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। और बैक आने के बाद यहाँ पर गैलरी, आप गैलरी का अपना खुद का फोटो रखना चाहते हो यहाँ पर आकर गैलरी का फोटो भी रख सकते हैं खुद का। इसके बाद यहाँ पर ये देख सकते हैं नीचे आने के बाद इस पर आप क्लिक करके ये जो थीम है ना, ये थीम पूरा चेंज हो जाएगा। ये देख लीजिए, अब यहाँ पर कोई फीचर को हम ऑन करें तो ब्लू कलर दिख रहा है ना यहाँ पर, ये आप चेंज कर सकते हैं, पूरा ही लुक ही चेंज हो जाएगा आपके फोन का। अभी देख सकते हैं अभी कलर अभी अप्लाई हो चुका है, ये देख लीजिए। अभी अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करना है दोस्तों, होम स्क्रीन पर setting में आना है। यहाँ पर है होम स्क्रीन लेआउट, आपको इस setting में आना है। आप होम स्क्रीन ओनली करेंगे तो सारे एप्लीकेशंस आपको होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे। आप यहाँ पर होम एंड ऐप स्क्रीन करेंगे तो इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस आते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो साइड में गूगल सर्च है ना, इसको निकालना है तो यहाँ पर लॉन्ग टैप करना है, होम स्क्रीन पर setting पर क्लिक करना है। यहाँ पर है add media page to home screen, इसको ऑफ करेंगे तो ये जो गूगल सर्च था वो चला गया है। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करके setting में आना है और आना है इस तरह से नीचे show app screen button on home screen, इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक बटन निकल कर आएगा, इस पर आप क्लिक करके एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करेंगे यहाँ पर आपको लॉन्ग टैप करना है, होम स्क्रीन पर setting में आना है और आना है इस तरह से नीचे। यहाँ पर हाइड ऐप्स, मतलब आप एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं। फिर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर यूट्यूब मतलब फेसबुक को हाइड कर लेता हूँ। अब यहाँ पर फेसबुक को हाइड कर लिया, यहाँ पर ढूंढेंगे नहीं मिलेगा क्योंकि हमने हाइड किया है। वापस लाने के लिए लॉन्ग टैप करके setting में आकर नीचे आकर हाइड ऐप्स में आकर यहाँ पर इसको माइनस करके यहाँ पर डन पर क्लिक करेंगे, वही एप्लीकेशन आ जाएगा जो आपने हाइड किया था। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करेंगे, setting में आएंगे और आएंगे इस तरह से नीचे। यहाँ पर देख सकते हैं swipe down for notification panel, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं दोस्तों, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आता है। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो नॉच में ये लाइटिंग है ना, ये कैसे सेट करें आपको मैं बता देता हूँ। आपको ओपन करना है क्रोम को, ओपन करके यहाँ पर आपको सर्च करना है रिंग Ring APK, ring APK आपके यहाँ पर इसको सर्च कर देना है। सर्च करके बस आप इसको डाउन कर लेना है इस एप्लीकेशन को। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसको अपने रिस्क पर यूज़ करना दोस्तों, क्योंकि ये गूगल प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा। अगर आप बैंकिंग करते हैं अपने फ़ोन में या इंपॉर्टेंट डेटा वगैरह रखते हैं तो इसको मत यूज़ करना, मेरी तो यही राय है। अब फिर भी अपने रिस्क पर इसको यूज़ करना चाहते हैं तो इसको डाउन करके इसको ओपन करना है। ओपन करके सारे परमिशन वगैरह देना है। ये ऑफ रहता है, इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर ये देख सकते हैं ये कंट्रोलर है और ये कंट्रोलर से आप अपने कैमरा के पास लेकर जाएंगे इस रिंग को। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके ये होता है पहले से सेगमेंट कलर कुछ इस तरह से होता है। आपको यहाँ पर अभी सेट करना है, रेड कलर सेट करना है, तो आपको रेड कलर का ये जो कोड है ना, ये क्या करना है, आपको कॉपी करना है। कॉपी करके आपको यहाँ पर नीचे इस पर क्लिक करके वही कोड को यहाँ पर पेस्ट कर देना दोस्तों। यहाँ पर ये देख लीजिए, मैं यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ। पेस्ट कर लिया, उसके बाद यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। वापस इस पर क्लिक करके सिंगल कलर पर सेट करके इस पर क्लिक करके प्रीसेट के ऊपर क्लिक करके वही रेड कलर को सेट करके यहाँ पर इस तरह से ये सेट हो जाता है दोस्तों। अगली फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर और आना है वापस setting में, डिस्प्ले setting में आएंगे और आपके यहाँ पर आना है और नीचे यहाँ पर देख सकते हैं नेविगेशन बार, आपको इस setting में आना है। ये back button, home button, menu button को आप हाइड करना चाहते हैं तो स्वाइप जेस्चर्स पर क्लिक कर देना, बटन हाइड हो जाएंगे। आपको बैक आना है तो आप इस साइड से आ सकते हैं और इस साइड से भी आप बैक आ सकते हैं। होम बटन ये रहा। रिसेंट टास्क रिमूव करने के लिए नीचे से लॉन्ग टैप करके आप रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। तो ये थे दोस्तों इसी Samsung Galaxy A33 5G smartphone के आपको मैंने 60 से ज़्यादा tips and tricks hidden features आपको बता दिया। आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इस स्मार्टफोन के top 50 plus tips and tricks hidden features वाला एक और वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, नीचे यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, यहाँ पर आपको वीडियो दिख रहा होगा।